Chalchitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
बाहुल्य क्षेत्र है हमारा, यहाँ टाइम पे गन्ने का पेमेंट ही नहीं करा पाए सुरेश मंत्री। सबका मताधिकार है, पिचासी वालों का भी चाहिए और पंद्रह वालों का भी चाहिए। हिंदू रहता था, मुस्लिम रहता था, भाईचारे की भावना है और अब भी रहेगा और आगे भी रहेगा।
CCA चुनावी चर्चा में आपका स्वागत है। हम अभी शामली ज़िले की thanabhavan seat पर है और हमारे साथ यहाँ इस बार पहली बार चुनाव लड़ती हुई आज़ाद समाज पार्टी के उम्मीदवार राकेश saini जी हैं। राकेश जी, CCA में आपका बहुत बहुत स्वागत।
बहुत बहुत धन्यवाद।
राकेश जी, पहली बार आज़ाद समाज पार्टी चुनाव लड़ रही है और आप यहाँ पर एक प्रत्याशी के रूप में पूर्व I mean इस वक्त के गन्ना मंत्री सुरेश राणा के खिलाफ लड़ रहे हैं। चुनाव आसान चुनाव नहीं है। कैसा आपको अभी तक कैसा रिस्पांस मिल रहा है?
देखो, रेस्पॉन्स की तो बात यह है, जनता के हाथ में है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि भाई गन्ना विकास मंत्री सुरेश राणा चुनाव लड़ रहे हैं या कोई और लोग भी और पार्टियों ने भी सभी अपने प्रत्याशी उतारे हैं। ये तो सब जनता तय करेगी कि जनता क्या चाहती है, जनता का काम कैसा हुआ इस सरकार में। जनता त्रस्त है हमारे हिसाब से तो यहाँ जो हम देख रहे हैं क्षेत्र में, हमारा गन्ना बाहुल्य क्षेत्र है, हमारा यहाँ टाइम पे गन्ने का पेमेंट ही नहीं करा पाए सुरेश मंत्री जो यहाँ से गन्ना विकास मंत्री हैं, और हमारे पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कद्दावर नेता भी माने जाते हैं, लेकिन जनता ने ही उन्हें चुना था और आज जनता ही उनके फेवर में नहीं बात कर रही है। जैसा मेरा क्षेत्र में भ्रमण चल रहा है, और मैं सबसे पहले तो आज़ाद समाज पार्टी का माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष Chandrashekhar Azad जी का मैं धन्यवाद अदा करूंगा कि उन्होंने मुझे इस लायक समझा कि आज़ाद समाज पार्टी ने भाई राकेश कुमार saini जी को ये चाहा कि हमारे thanabhavan विधानसभा से प्रत्याशी के रूप में हमें जो उतारा है, तो मुझे जन समर्थन बहुत भरपूर मात्रा में मुझे मिल रहा है। तो जनता ही तय करेगी, क्या मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा कि कौन कद्दावर नेता है, कौन क्या है, ये तो सब जनता के हाथ में है कि इसको कद्दावर बना दे।
तो आप ये बताइए कि इस बार इस चुनाव में आपके मुख्य मुद्दे जनता के बीच में क्या हैं?
जनता के बीच में हम मुद्दों को लेकर चल रहे हैं, जो हमारे युवा हैं, बेहाल हैं, बेरोजगार हैं, हमारी माँ बहनों के साथ में जो अत्याचार हुए हैं, हाथरस में जो एक कांड हुआ था अभी, हमारे हिंदू धर्म के मुताबिक अगर देखा जाए तो रात में कोई अंतिम संस्कार नहीं होता। जो लड़की थी उसके साथ उत्पीड़न किया गया, घोर अत्याचार हुआ और बलात्कार के बाद उस लड़की को जो है उन्होंने रात्रि में पेट्रोल डाल के आग में दफन किया। ये कोई तरीका नहीं है इस तरह से। और जो वहाँ सामाजिक लोग जनता के हित में जा रहे थे मिलने के लिए उस परिवार से सहानुभूति के तौर पे, उन लोगों को भी उन्होंने अरेस्ट करा के उनको बंधक बना के रखा।
राकेश जी, एक आप बताइए कि यहाँ पर आम तौर पे देखा गया है पश्चिम यूपी के लिए कम से कम 2019 तक तो ये माना जाता था कि सैनी समाज जो है ये भाजपा का काडर वोट है, कि मतलब ये सैनी समाज तो एक तरफा वोट जाता है भाजपा में, लेकिन इसमें आप कोई फ़र्क देख रहे हैं आज बार?
अब की बार स्थिति यह है, सैनी समाज की बात नहीं है, सैनी कश्यप पाल प्रजापति पिछड़ा अति पिछड़ा और दलित समाज के ऊपर घोर अत्याचार, घोर उत्पीड़न हुआ उन लोगों का, और उन लोगों की सुनवाई तक नहीं हुई। किसान लोग हैं, मजदूर हैं, महंगाई से त्रस्त हैं, उत्पीड़न से त्रस्त हैं, सड़कों सड़कें बेहाल हैं, डीजल पेट्रोल की इतनी महंगाई है कि हर घर के अंदर एक बाइक तो कम से कम है ही। चलो बिजनेसमैन लोग हैं, गाड़ी घोड़े जो अपना है व्यवस्थाएं उनको तो वो मैनेज कर लेते हैं, लेकिन जो हमारा गरीब तबका है वो बहुत ध्वस्त हुआ इस बार। ये कंडीशन है। आप चूल्हे से लेके देख लीजिए गैस का क्या सिलेंडर का रेट है, कितना उन्होंने कवर किया है। किसान हित की बात करें तो किसानों को बीज, खाद, खाद में पाँच किलो खाद पी गए, ऊपर से दो दो सौ तिरासी रुपये अभी जो गेहूं की फसल हमारी अभी तैयार होने लग रही है, लोगों को मालूम नहीं था, सरकार ने जाते जाते उसमें दो सौ तिरासी रुपये बढ़ोतरी कर दिया डाई के खा, खाद पे। और डीएपी की बहुत आवश्यकता पड़ती है जब गन्ने की बुआई होती है और हमारा गेहूं की बुआई होती है, उसमें बहुत नुकसान हुआ किसानों को।
तो इस बार आप कह रहे हैं कि किसानों के सवाल, खेती के सवाल, आ, साथ में जो रोज़गार और महंगाई के सवाल, और साथ में लेकिन एक तरफ एस सी एस टी समाज और अति पिछड़ा और पिछड़े समाज पर जो शोषण हुआ है, क्या चुनाव इन मुद्दों पर होगा? एक तरफ महंगाई, रोज़गार और खेती के सवालों पर होगा, या फिर और पचासी बनाम पंद्रह या अस्सी बनाम बीस, जिस तरह की बातें हो रही हैं?
देखो पिचासी बनाम पंद्रह पे तो हम बात नहीं करते, क्योंकि ये चीज़ तो सभी का अधिकार है, सबका मताधिकार है, पिचासी वालों का भी चाहिए और पंद्रह वालों का भी चाहिए। लेकिन हम इस चीज़ को कहेंगे, अभी सरकार ने जो अमेंडेड किया है अभी एक कानून कि S C S T S C S T में फ़ाइट करेगा, O B C O B C में फ़ाइट करेगा, जनरल जनरल में फ़ाइट करेगा। हमारे बच्चे जो एस सी एस टी के थे वो जनरल में क्वालिफाई करते थे और एस सी ओ बी सी वाले भी बच्चे जनरल में क्वालिफाई करते थे। मेरा एक यंगर ब्रदर है, पीएचडी में उसका सिलेक्शन हुआ है, उसने जनरल में क्वालिफाई किया है और जनरल में क्वालिफाई करने की बदौलत जो उसके इंटरव्यूअर बैठे हुए थे सामने, उन्होंने कहा कि आप ओबीसी में लीजिए एडमिशन। भाई मेरा अडियल था, एजुकेटेड फैमिली है, और उन्होंने तुरंत अपना उसका विरोध किया कि मेरा ओबीसी का भाई मेरा लाइन में पीछे लगा है साहब, मुझे आप जनरल में जब मैंने क्वालिफाई किया तो मेरा जनरल में करा दीजिए।
तब इस तरह की घटनाएं नहीं थी जो अब सरकार ने किया है, जो जनरल में क्वालिफाई जनरल ही करेगा।
अभी आपको क्या उम्मीद है, क्या यूपी में, क्योंकि अभी फिर से कैराना पलायन की बात हो गई, अभी फिर से कहीं ना कहीं राम मंदिर की बातें उठने वाली हैं, क्या समाज, क्या पिछड़ा और अति पिछड़ा समाज इस बार फिर से हिंदू मुस्लिम पर वोट करेगा या फिर अपने अधिकारों पर वोट करेगा?
वो अपने अधिकारों पे वोट करेगा। जो हम जनता का फीडबैक ले रहे हैं, हिंदू मुस्लिम वाला कोई मुद्दा नहीं है। इस देश के अंदर, इस मुल्क के अंदर पहले भी हिंदू रहता था, मुस्लिम रहता था, भाईचारे की भावना है और अब भी रहेगा और आगे भी रहेगा। ऐसे कोई मुद्दा नहीं है कि किसी मंदिर मस्जिद को लेके या किसी धर्म को लेके लड़ाई होगी या किसी उसको लेके मुद्दे पे कोई बहस होगी, ऐसा कोई मुद्दा नहीं है। जनता अपने हक अधिकारों को जान पहचान चुकी है, उसी को बेस के लिए चुनाव होगा और चुनाव 2022 में इसका रिजल्ट आपके समक्ष प्रस्तुत भी होने वाला है। ज़्यादा इसमें समय का इंतजार भी नहीं है। जनता सारी जान चुकी है इनकी पॉलिसी, किस पॉलिसी पे ये लोग काम करते थे, उस पॉलिसी पर जनता अब काम नहीं करेगी।
अभी आपने देखा कि इस बार लगभग सारी सीटों पर एक और पार्टी आ, भी चुनाव लड़ रही है, वो है आज़ाद समाज पार्टी। उन्हीं के उम्मीदवार राकेश सैनी के साथ थे। आप लोग भी हमारे साथ जुड़े रहिए CCA पर, चुनावी खबरें आप तक आती रहेंगी। धन्यवाद।